नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel stock news by RB में। तो डिस्कस करेंगे ऐसे शेयर के बारे में जिसमें कल भयंकर तेजी आ सकती है, पूरे हफ्ते ही तेजी रह सकती है शेयर में। जितनी मार्केट गिरेगी उतने ही शेयर में तेजी आने के चांसेस हैं। तो इसका अभी करंट प्राइस चल रहा है पांच हजार एक सौ उनहत्तर रुपए। तो पांच हजार एक सौ उनहत्तर से आप मान सके चलिए कम से कम भी पचपन सौ रुपए जाएगा ये, कम से कम भी पचपन सौ रुपए जाएगा इस वीक में। अगर कोरोना के केसेस बढ़ते हैं, लॉकडाउन बढ़ते हैं, तो इस शेयर में तेजी देखने को मिलेगी। ये रिवर्स डायरेक्शन में जाएगा अगर कोरोना के केसेस बढ़ते हैं और लॉकडाउन बढ़ते हैं तो पूरे चांसेस हैं पचपन सौ भी उससे भी ऊपर चला जाए। एक वीक में इजीली जाने के पूरे चांसेस हैं अगले हफ्ते में इसके, कोई डाउट नहीं है मुझे इस शेयर पे कि ये ऊपर की तरफ जाएगा ही जाएगा। तो पहले इसका कल का वो देख लेते हैं कि डिलीवरी परसेंटेज कितना रहा था तीस अप्रैल का। तो डिलीवरी परसेंटेज जो इसका रहा था एक्चुअली में तेरह लाख शेयर्स की ट्रेडिंग हुई थी, जिसमें से डिलीवरी हुई थी अराउंड अराउंड चार लाख शेयर की। तो तीस परसेंट के अराउंड अराउंड आपकी क्या हुई है डिलीवरी परसेंटेज, साढ़े तीस परसेंट के अराउंड हुई थी। बट एक धमाकेदार खबर आई है इसी शेयर के रिगार्डिंग। उस शेयर के रिगार्डिंग जो खबर आई है उसके खबर के आने के बाद ही मैं कह सकता हूं कि ये शेयर में तेजी दिखाई देगी। वो खबर क्या है कि इंडिया को वैक्सीन की जरूरत है एक्चुअली में, और वैक्सीन कौन प्रोवाइड कर रहा है हमें? रशिया से आ रही है स्पुतनिक वी, और उसको कौन करेगा? डॉक्टर रेड्डी को फर्स्ट कंसाइनमेंट मिला है डेढ़ लाख डोजेस का। और इंडिया में जैसी हालात चल रहे हैं ये डोजेस और भी आएंगी, बहुत क्वांटिटी की जरूरत पड़ने वाली है रशिया से इस वैक्सीन की, जिससे डॉक्टर रेड्डी को बेनिफिट होगा ही होगा। किसी भी सेंस में डॉक्टर रेड्डी के शेयर में तेजी दिखाई देगी। आप मगर मेरा तो ये मानना है कि एटलीस्ट इंडिया को जो चाहिए इस टाइम पे एटलीस्ट दस करोड़ वैक्सीन चाहिए डॉक्टर रेड्डी से भी, क्योंकि उन्हें जिस तरफ से भी जितनी वैक्सीन मिल जाए वो कम है, क्योंकि एक सौ तीस करोड़ के देश में कम से कम भी पचास से साठ करोड़ लोगों को वैक्सीनेशन कर देना पड़ेगा, जो आंकड़ा अभी तक दो परसेंट या मतलब दो करोड़ लोग फुली वैक्सीनेटेड और तेरह चौदह करोड़ लोगों को फर्स्ट टाइम वैक्सीनेशन मिला है। तो अठारह से चौवालीस के लिए ये वैक्सीन आ गई है। तो मुझे लगता है कि अगले हफ्ते जरूर तेजी दिखेगी इसमें बहुत। तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से राय लीजिए और इसमें इन्वेस्ट कीजिएगा, और कल पौने दस बजे तक का वेट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलेगा, और लाइक जरूर करिएगा वीडियो को। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।